एडीने रिच की एक सुंदर पोम the trees, जिसके सेकंड पार्ट को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अगर आपने फर्स्ट पार्ट को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी है, जाकर देख लीजिएगा। इसको पढ़ेंगे और इस पर based Question Answer, stanza based Question Answer को करेंगे। आइए देखें। All night the roots work, पूरी रात जड़ें कार्य करती हैं। पेड़ की जड़ें पूरी रात, सारी रात कार्य करती हैं। क्या करती हैं? To disengage themselves from the cracks in the veranda floor. Veranda means बारामदा, फ्लोर मीन्स फर्श। तो बारामदे के फर्श के जो क्रैक्स हैं, दरार, उनसे अपने आप को डिसइंगेज, मुक्त कराने का कार्य करती हैं। सारी रात जड़ें बारामदे के फर्श की दरारों से स्वयं को मुक्त कराने का कार्य करती हैं। The leaves strain towards the glass, leaves पत्तियां, स्ट्रेन दबाव डालती हैं। The leaves strain towards the glass, toward, toward means की ओर या की तरफ, तो पत्तियां शीशे की तरफ दबाव डालती हैं। स्मॉल ट्विग्स छोटी टहनियाँ, स्मॉल मीन्स छोटी, ट्विग्स मीन्स टहनियाँ, छोटी टहनियाँ स्टिफ, स्टिफ ऐंठ जाती हैं, विथ एक्जर्शन अतिरिक्त प्रयास के कारण। छोटी टहनियाँ अतिरिक्त प्रयास के कारण ऐंठ जाती हैं। लॉन्ग क्रैम्प्ड बफ्स, लंबी तंग शाखाएं, शफलिंग अंडर द रूफ, छत के नीचे रगड़ खाकर ऐसी हो जाती हैं, लाइक न्यूली डिस्चार्ज, जैसे अभी अभी डिस्चार्ज हुआ हो। कौन? पेशेंट्स, रोगी, मरीज। हाफ डैश्ड मूविंग, भौचक्का हो गया हो, कुछ कुछ भौचक्का हो गया हो। Moving to the clinic doors, clinic दरवाजे से बाहर आते हुए अभी अभी छुट्टी पाए हुए मरीज भौचक्का हो। इस तरह से वो लंबी तंग शाखाएं छत के नीचे रगड़ खाकर हो जाती हैं। यहाँ कवित्री ने शाखाओं की तुलना पेशेंट से की है। आइए इस पर बेस्ड क्वेश्चन देखें।
क्वेश्चन फर्स्ट है, What do the roots do all night? सारी रात जड़ें क्या करती हैं? Answer, all night the roots work to free themselves from cracks in the veranda floor. तो सारी रात जड़ें बारामदा के फर्श की दरारों से स्वयं को मुक्त कराने का कार्य करती हैं। Second question, how are the small twigs? तो छोटी टहनियाँ कैसी हैं? Answer, the small twigs are stiff. छोटी टहनियाँ ऐंठी हुई हैं। Third question, what are the buds compared to? तो शाखाओं की, बब्स ब्रांचेस शाखाएं, शाखाओं की तुलना किन से की गई है? Answer, the buds are compare to newly discharge patient. तो शाखाओं की तुलना अभी हाल ही में छुट्टी पाए रोगी से की गई है, पेशेंट से की गई है। आज के सेशन का ये fourth question, what do the leaves do? पत्तियां क्या करती हैं? Answer, the leaves strain towards the glass. तो पत्तियां ग्लास की तरफ, शीशे की तरफ दबाव डालती हैं। स्ट्रेन मीन्स दबाव डालना, प्रेशर डालना। आज के सेशन का last question, write the name of the poem and its poet. तो कविता का नाम लिखना है और इसके कवि का नाम लिखना है। Answer, the name of the poem is the trees. कविता का नाम the trees है। And Adrienne Rich is its poet. और एड्रीने रिच इसकी कवित्री हैं। Thanks for watching me.